नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ Adda247 हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं सेकंड ऑफ जून की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज। गाइज फटाफट से वीडियो के लिंक को कॉपी करिए, मैक्सिमम जितना मेरे दोस्त, मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे भाइयों, जरा फटाफट से शेयर करना स्टार्ट करिए। तब तक याद रखिए, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई, मेरा प्यारा सलाम सभी को। ओके, अभी तो दोस्त हम लोग यहाँ पर जुड़े हैं सुबह सात बजे, इसके बाद एक और मुलाकात होने वाली है आज दोपहर बारह बजे। मई मंथ के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कह सकते हैं कि डेज बन सकते हैं, उन डेज का हम लोग इंग्लिश में और हिंदी में बाइलिंगुअल डिस्कशन करेंगे इवन ए थीम के साथ। Good morning, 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 good morning मेरे भाई, गुड मॉर्निंग। आगे बढ़ा जाए, सबसे पहले बात करते हैं मोटिवेशनल कोट की, जरा बड़े ध्यान से सुनिएगा। Everything you want is on other side of fear. असल में क्या होता है मेरे भाई, आप लोगों ने सभी ने सुना होगा, बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर इस शब्द को यूज करते हैं कि अगर पायलट, पायलट अगर ऊंचाई से डरने लगे तो क्या वो प्लेन उड़ा पाएगा? नहीं ना। अगर कोई भी मेरे भाई कह सकते हैं कि नाव चलाने वाला व्यक्ति अगर पानी से डरने लगे तो क्या वो नाव चला पाएगा? नहीं मेरे भाई। तो कहीं ना कहीं आपको अपने डर पर काबू प-, पाना पड़ेगा। अगर आपके मन में एक डर है, क्या मैं एक सिलेक्शन ले पाऊंगा? ठीक है भाई, थोड़ी देर के लिए छोड़िए, क्या यार मैं जिंदगी में कुछ कर पाऊंगा? क्या यार मैं जिंदगी में कुछ, हमेशा यही सवाल खुद से आता है ना, क्या यार मैं अपनी जिंदगी में कुछ कर पाऊंगा? अरे मेरे दोस्त, हर कोई बहुत ही यूनिक है, हर कोई बहुत स्पेशल है, हर कोई अपनी माँ का एक लाडला है, हर कोई कुछ ना कुछ कर सकता है। और इवन लाडली भी मेरे भाई, हर कोई कुछ ना कुछ कर सकता है, क्योंकि हर किसी के अंदर एक इनर टैलेंट है। उस टैलेंट को पहचानने की जरूरत है, सिर्फ उस टैलेंट को पहचानने की जरूरत है। कहते नहीं कि असली परख तो जौहरी जानता है, तो जौहरी भी आप ही हो। आपको करना क्या है, खुद के लिए मंथन करना है, खुद के लिए सोचना है, खुद के लिए यहां पर देखना पड़ेगा कि यार मैं किस चीज में परफेक्ट हूं, मुझे किस फील्ड में जाना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए। अगर मैं कंपटीशन की दुनिया में आया हूं तो मुझे कंपटीशन की दुनिया में ऐसा क्या करना है कि जिसमें कि मैं हिट करूं। तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि आप कहां पर हिट हो सकते हो, और मन से एक डर निकाल दीजिएगा कि आप नहीं कर सकते। ऐसी कोई चीज नहीं है कि हम नहीं कर सकते, हम सब कुछ कर सकते हैं, बस एक मन में एक बिलीफ सिस्टम की जरूरत है। बचपन का वो दिन याद है जब माता पिता ने पहली बार साइकिल चलाना स्टार्ट कराया था आप लोगों को? याद है पीछे से साइकिल पकड़ ली थी, फिर क्या हुआ था कि आप चला रहे थे, पैडल मार रहे थे, चला रहे थे, आपको लग रहा था कि पीछे माँ है वो आपके साथ दौड़ रही है, पापा आपके साथ दौड़ रहे हैं, बट ऐसा था नहीं, उन्होंने आपको छोड़ दिया था, आप अपने आप पैडल, लेकिन अंदर एक बिलीफ सिस्टम था कि माँ मेरे पीछे है, माँ मेरे पीछे है। क्यों मेरे भाई? क्योंकि आपको अपने पर धीरे धीरे बिलीव आने लगा था और आपको जो सपोर्ट कर रहा था उस पर बिलीव आने लगा था। तो इस वक्त इस कॉम्पिटिशन में वो पैडल चलाने वाले भी आप हो और आपके पीछे जो खड़ा है वो भी मेरे भाई आप हो। बड़ा गौर फरमाइएगा, जो पैडल चला रहा है ना वो बंदा भी आप हो और जो आपके पीछे खड़ा है वो भी आप हो। बस समझने की जरूरत है कि नजरिए को अपने को सही करने की जरूरत है कि किस तरीके से हम चीजों को लेके चल रहे हैं। I hope दिमाग में थोड़ा भी हिट किया हो तो आज से या जितने बच्चों ने अभी तक सेशन पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं, डेली जुड़िएगा। इस तरीके की बातें तो हम लोग डेली करेंगे, बट कहीं ना कहीं अपनी लाइफ को कैसे और परफेक्ट कर सकते हैं उस पर भी डिस्कशन करेंगे। तो गाइज ये सेशन आप लोगों के लिए एक ऐसा सेशन है ना, Current Affairs तो पढ़ते हैं इसमें, जिंदगी का कौन सा यूटर्न कब ले जाए वो भी यहां पर देख लेते हैं वो, ठीक है मेरे भाई। तो याद रखना, you are talented, you are a super talented and you are a super super talented, बस पहचानने की जरूरत है, ठीक है। अब आगे बढ़े, नहीं तो तुम कहोगे सर करंट अफेयर पढ़ा, बातों से नहीं काम चलता, करंट अफेयर एग्जाम में आता है। तो दोस्त एक बात इंपॉर्टेंट, एक मिनट का वक्त लूंगा प्लीज, गरियाना नहीं। वॉरियर 2.0 की बात करें, वॉरियर 2.0 है क्या? ऐसे बच्चे जो मेरा की बैंकिंग का बैच लेना चाहते हैं, फाइनेंशियल अवेयरनेस का बैच लेना चाहते हैं, या इवन इकोनॉमिक्स का बैच लेना चाहते हैं, जो भी मैक्रो इकोनॉमिक्स कवर करूंगा, लाइक इन्फ्लेशन, बजट हो गया यहां पर, फॉरेन एक्सचेंज हो गया यहां पर आपका, मतलब एक तरीके से बात करें तो फॉरेन ट्रेड हो गया यहां पर। ये टॉपिक्स हम लोग एक एग्जांपल दे रहा हूं, मॉनेटरी पॉलिसी हो गया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो गया, बैंकिंग हिस्ट्री रहा, बैंकिंग ओम्बड्समैन, इंश्योरेंस ओम्बड्समैन, ये सारे टॉपिक इस वॉरियर 2.0 बैच में मिल जाएंगे। आपको करना क्या, adda247.com पे जाना है या अड्डा एप्लीकेशन पे जाना है, और आपको ऐप पर जाकर या डॉट कॉम पे जाकर बस एक काम करना है, इस कोड को यूज करना, इस वॉरियर बैच को सेलेक्ट करना Y168। इवन आपको कुछ भी test series, video courses, live classes, अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो इस कोड को यूज करना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है मेरे दोस्त। यूपीएससी का क्वेश्चन है, पूछा जाएगा आशीष गौतम सर का कोड कौन सा है, तो याद रखना Y168, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। 12 बजे का सेशन इंपॉर्टेंट डेज का, इस पे काम करना है। आज आइएगा 12 बजे, जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं, अगर मई मंथ पढ़ना है और मई मंथ याद करना है, पढ़ना नहीं याद करना है, तो आज 12 बजे के सेशन में जुड़ना। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट, कल मैंने आपको ये सारी की सारी न्यूज करा दी थी कि जो विजय रूपानी है, इन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल का विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा जो कह सकते हैं स्टैचू है, इसको अहमदाबाद में इनॉग्रेट किया था। इरफान पठान ने अनाउंसमेंट कर दिया क्रिकेट नहीं खेलेंगे। Vikram Sarabhai children innovation centre Gujarat में सेटअप किया जाएगा। राजनाथ सिंह ने क्या किया था, गुजरात के हजीरा में जो L and T armed system complex है वहां से फिफ्टी फर्स्ट के नाइन वज्र टीगन को देश को समर्पित किया था। ये पढ़ चुके हैं, ठीक है। Khadi and village industry commission ने क्या किया था कि first skill silk processing plant Gujarat में इनॉग्रेट किया। एस जयशंकर साहब ने Sardar Vallabh Bhai Patel centre for empowerment and livelihood की आधारशिला रखी थी। सेकंड आईआरसीटीसी जो तेजस ट्रेन है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में चलाई जा रही है। Thirty first international kite festival Ahmedabad में रहा था और फर्स्ट एडिशन ऑफ कृषि मंथन ये आपका अहमदाबाद में रहा। ये हम लोगों ने कल पढ़ लिया था। अब गुजरात का और पढ़ते हैं, गुजरात की और न्यूज पढ़ रहे हैं, ये हम लोगों ने कल पढ़ लिया था, उसको फटाफट से रिवीजन कर लिया। अब जरा ध्यान से देखना। India has signed agreement to jointly develop National Maritime Heritage Complex. भाई नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स कहां पर बनने जा रहा है? गुजरात के लोथल में, या नेशनल मैरीटाइम म्यूजियम। मेरे शब्दों पे गौर फरमाइएगा, नेशनल मैरीटाइम म्यूजियम का ये, या यहां पर आप लोग कह सकते हैं नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स, ये आपका गुजरात, गुजरात के लोथल में बनेगा। और इसको बनाने में कौन सा देश भारत को सहायता कर रहा है? वो है दोस्त मेरे भाई पुर्तगाल। इसको याद रखना। इतना क्लियर है सभी के?
नेक्स्ट यार मेरे दोस्त, state government has partnered with State Bank of India to facilitate MSME loan. मतलब जितनी भी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस नहीं है उनको ऋण उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ एक समझौता किया है। जो स्टेट असेंबली है ये बेस्ट एमएलए अवार्ड देना स्टार्ट करेगी। वर्ल्ड का जो बिगेस्ट क्रिकेट स्टेडियम है इसका नाम था मोटेरा स्टेडियम, बट इसका नाम बदलकर कर दिया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम। और इसको इनॉग्रेट किया था यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अहमदाबाद में। ये स्टेडियम कहां पर? अहमदाबाद में। और यहीं पर रहा था नमस्ते ट्रंप इवेंट, इसको भी याद रखना। चित्रा भारती फिल्म फेस्टिवल आपका अहमदाबाद में रहा था। अहमदाबाद आपका साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है, इस बात को और याद रखना है। First city in the country to obtain the green building certificate for its affordable housing scheme. मतलब यहां पर कहने का लॉजिक यह है कि ऐसा पहला शहर कौन सा बन गया है जिसने कि किफायती आवास योजना के लिए ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेट प्राप्त किया है। दोस्त गुजरात का राजकोट। सरदार पटेल स्टेडियम ने नमस्ते ट्रंप इवेंट की मेजबानी की थी और इसका इनॉग्रेशन डोनाल्ड ट्रंप ने किया था, इसका नाम था मोटेरा स्टेडियम। इसके अलावा चित्र भारती फिल्म फेस्टिवल आपका अहमदाबाद में रहा था। राज्य की विधानसभा ने बेस्ट एमएलए अवार्ड देना शुरू करने की बात करी, मतलब किस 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 विधानसभा ने? गुजरात की विधानसभा ने। राज्य सरकार ने एमएसएमई ऋण की सुविधा के लिए एसबीआई के साथ भागीदारी करी है। और भारत ने गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर, राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर को संयुक्त रूप से विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया? पुर्तगाल के साथ। I hope guys यहां तक क्लियर होगा। सर आप थोड़ा अपने राइट में आइए। ओए होए ओए होए ओए होए, ज्यादा थोड़ा बड़ा नहीं हो गया हूं मैं? हनुमान जी बन गया हूं मैं, थोड़ा ज्यादा बड़ा हो गया, छोटा हो जाता हूं। श्री रामचंद्र कृपाल भज मन, सुना ही वाला? <clears throat> हम लोग सरस्वती विद्या मंदिर में पढ़ते तो उस दिन सोमवार हुआ, मंगलवार हुआ, बुधवार हुआ, बृहस्पतिवार हुआ, शुक्रवार हुआ, रविवार हुआ। रविवार तो नहीं, वहां पर इतनी नहीं थी, <laughs> शनिवार हुआ। तो हर दिन कोई ना कोई यहाँ पर श्लोक पढ़ाए जाते थे। संस्कृत तब काफी शानदार हुआ करती है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। Next, which of the following country is not a part of the group of seven? ध्यान से सुनिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा देश ग्रुप ऑफ ग्रुप ऑफ सेवन का हिस्सा नहीं? मतलब जो जी सेवन कंट्री है, ये एग्जाम का रिसेंट का क्वेश्चन था, जी सेवन कंट्री इनमें से कौन सी नहीं है? अभी आपको पता है जी सेवन समिट होस्ट कौन करने जा रहा था? यूएसए। अब उसने होल्ड किया है, अब इसको सितंबर में मे बी होस्ट किया जाएगा। ठीक है, अब जरा ध्यान से सुनना। अब इसी दौरान उन्होंने कहा कि इस ग्रुप को एक्सपेंड करने की जरूरत है। इन्होंने कहा कि India should be a part of this, Russia should be a part of this, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ कोरिया भी इसका पार्ट होना चाहिए। तो सवाल यह है कि जी सेवन का कौन कौन से देश पार्ट है? तो मैंने कल आपको बताया था गैब्रिफ सूजी, गैब्रिफ सूजी, ये ट्रिक बताई थी ना मैंने भाई आपको, गैब्रिफ सूजी, जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस। तो जर्मनी है इसमें, ओके सर, ब्रिटेन है, ओके सर, फ्रांस है सर, बिल्कुल है, कनाडा है सर, कनाडा है, यूएसए है सर, यूएसए है, जापान है सर, बिल्कुल जापान भी है सर, इटली है, इटली भी है। तो कौन सा देश नहीं है? Australia is not part of the G seven. तो कौन कौन से देश रहे? जर्मनी, जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस। ठीक है मेरे दोस्त, Germany, Britain, France, Canada, USA, Japan और इटली, ये सात देश हैं जो कि इसके सदस्य हैं। इतना क्लियर होना चाहिए। जर्मनी की capital Berlin, currency euro, Britain मतलब UK capital London, currency pound sterling, France capital Paris, currency euro, Canada capital Ottawa, currency dollar, USA capital क्या है? वॉशिंगटन डीसी एंड करेंसी यहां पर डॉलर चलती है, Japan capital Tokyo, currency yen, और इटली की कैपिटल रोम, करेंसी यूरो चलती है। I hope guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी। और भी बहुत कुछ है यार। कनाडा के मॉन्ट्रियल में, कनाडा के मॉन्ट्रियल में सर क्या है? Sir वाडा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर है। और वाडा ने रशिया के ऊपर अभी चार साल का प्रतिबंध लगाया। कुछ याद आ रहा है? रशिया के ऊपर वाडा ने चार साल का प्रतिबंध लगाया और वाडा का हेडक्वार्टर आपका कहां पर है? कनाडा के मॉन्ट्रियल में। जैसे वाडा है ना, वैसे अपने देश में क्या है? NADA, national anti doping agency. और नाडा का हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में है। और दोस्त नाडा के सेक, मतलब जो ब्रांड एम्बेसडर है वो कौन है? अंजलि मेरी है, मेरी रहेगी। अरे मेरी नहीं मेरे भाई, कुछ याद है? अंजलि मेरी है, कुछ याद आ रहा है? तो जहां तक मुझे लग रहा है उन्हीं का डायलॉग था, सुनील शेट्टी। सुनील शेट्टी साहब की बात करते हो तो ये नाडा के ब्रांड एम्बेसडर है, इतना याद रखना है। और जापान की Naomi Osaka highest paid female athlete बन गई है फोर्ब्स की, फोर्ब्स की हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट बन गई है। नेक्स्ट यार दोस्त, अगला सवाल सुनिएगा। Deepti Sharma is related to the which sport? Deepti Sharma किस खेल से संबंधित है? सर रोइंग से, बैडमिंटन से, वेट लिफ्टिंग से, रेसलिंग से या क्रिकेट से? आंसर बनता है सर क्रिकेट से। अभी हाल ही में शिखर धवन, ईशांत शर्मा और दीप्ति शर्मा, इन तीनों को अर्जुन अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया और रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया। तो सवाल देखो, वो तीन तो भाई फेमस है, आप लोगों को इजीली पता है कि उन ती, वो तीनों कहां से है, किस स्पोर्ट से है। बस इनका याद रखना दीप्ति शर्मा का, दीप्ति शर्मा आपकी क्रिकेट से संबंधित है। ठीक है मेरे दोस्त, दीप्ति शर्मा किससे है? क्रिकेट से संबंधित है। <coughs> नेक्स्ट यार, Vinesh Phogat is related to the which sport? Vinesh Phogat, इनको भी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया जाएगा। सवाल उठता है ये किस खेल से संबंधित है? चेस से, रेसलिंग से, स्क्वैश से, कबड्डी से या वॉलीबॉल से? आंसर बनता है मेरे दोस्त यहां पर she is related to the wrestling. मालूम है कोई भी अगर दिक्कत हो, कोई दिक्कत है, ये कोल्ड होता है ना, कोल्ड में हालत खराब हो जाती है ना, बोलने के रहते ना कुछ खाने के रहते हैं। अभी तो बोल नहीं पा रहे। I hope यार तुम लोग समझने की कोशिश करोगे। सेशन पसंद आ रहा लाइक कर देना यार।
आशीष सर आपका Current Affairs पढ़ना भूल जाऊं ऐसा हो नहीं सकता। आशीष सर मुझे Current Affairs पढ़ाने से मना कर दे, ऐसा मैं होने नहीं दूंगा। सत्यम सोनी मेरे भाई, वाह शानदार, अति उत्तम, सराहनीय, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट यार, Who has topped the Forbes list of the world highest paid athlete with earning of 106.3 million? कौन 106.3 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ दुनिया के सबसे अधिक कमाई वाले एथलीटों की सूची में शीर्ष पर है? यहां पर है मेल है, <coughs> सॉरी मेल एथलीट की बात हो रही है। मेल एथलीट कौन है? फीमेल एथलीट तो नाओमी ओसाका है, ठीक है। और मेल एथलीट की बात करते हैं तो इनका नाम है Roger Federer, and Roger Federer from the Switzerland. बड़े ध्यान से सुनना, ऑप्शन बड़े सोच कर रखे हैं। यहां पर विराट कोहली 66 प्लेस में रहे, इसमें इकलौते एकमात्र क्रिकेटर हैं। इसके अलावा दोस्तों जरा ध्यान से सुनिएगा, ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस सिंगल का टाइटल जीता है नोवाक जोकोविच ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस सिंगल का टाइटल जीता है नोवाक जोकोविच ने, भाई अपना सर्बिया से है। लियोनल मेसी और लुइस हैमिल्टन, लियोनल मेसी खेलते हैं एफ वन रेस, बाजीगर मैं बाजीगर, वो मूवी देखी ना मेरे भाई, तो उसमें जो वो गाड़ी चलाते छुटकी सी, उसी को हम लोग एफ वन रेस में यूज करते हैं, और वही लुइस हैमिल्टन है एफ वन रेस से संबंधित है। लियोनल मेसी मेरे भाई फुटबॉल खेलता भाई अपना फुटबॉल, ओके। और दोस्त याद रखना इन दोनों को अभी लॉरेस स्पोर्ट्स अवार्ड दिया गया है मेल्स कैटेगरी में, ठीक है। मेंस कैटेगरी में इनको लॉरेस स्पोर्ट्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। और लॉरेस स्पोर्ट्स अवार्ड सेरेमनी कहां पर रही थी? जर्मनी के बर्लिन में मेरे भाई, ये खुफिया जानकारी अपने तक रखना। जर्मनी के बर्लिन में लॉरेस स्पोर्ट्स अवार्ड सेरेमनी रही थी, जिसमें कि मेंस कैटेगरी में दिया गया है लुइस हैमिल्टन और लियोनल मेसी को। लुइस हैमिल्टन आपके यूके से हैं, यूके से, और लियोनल मेसी कहां से सर? ये अर्जेंटीना से, अर्जेंटीना से दोस्त। I hope so guys इतना क्लियर होगा, इतना सभी के क्लियर होगा, ओके, इतना सभी के क्लियर होना चाहिए, ओके। चलिए दोस्त नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता का नाम क्या है? What is the name of the video blogging contest announced by the prime minister Narendra Modi? इसका नाम है जीवन योग। क्या नाम है दोस्त इसका? जीवन योग इसका नाम है। सर मो जीवन और मो प्रतिभा ये आपकी उड़ीसा स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम है, उड़ीसा स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम है। कौन कौन सी? मो जीवन मो प्रतिभा, ओके। अरे जीवन शक्ति एंड जीवन अमृत ये दोनों आपकी, ये दोनों आपकी Madhya Pradesh state government, Madhya Pradesh state government की स्कीम है। गाइस बड़े ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मो जीवन मो प्रतिभा उड़ीसा की है। इसके अलावा बहुत कुछ है उड़ीसा का यार। अमा घरे एलईडी सुनेत्र, अमा घरे एलईडी सुनेत्र, कालिया स्कीम, पीठा स्कीम, ठीक है, काली अमा घरे एलईडी सुनेत्र, कालिया पीठा, अबादा स्कीम, मो परिवार, मो सरकार, ठीक है। इसके अलावा मो जीवन, मो जीवन, मो प्रतिभा, जगह मिशन, जगह मिशन, ठीक है। ये बहुत कुछ है मेरे भाई, इस सारा का सारा आपका उड़ीसा का है। इसके अलावा याद रखना मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश ने अभी एक और स्कीम लॉन्च करी थी, कोई सेतु करी थी ना, सेतु, सेतु अभी मैंने आपको पढ़ाया था सैटरडे को, कोई बता सकता है उसका नाम क्या है? वैसा अभी मध्य प्रदेश ने एक और करी थी कि एवरीवन will get job, ये अलग थी। इसके अलावा जीवन शक्ति अलग थी, जीवन अमृत अलग थी। एफआईआर आपके द्वार योजना, ये भी आपके मध्य प्रदेश की है। फटाफट से मेरे को बताओ मेरे भाई, मध्य प्रदेश वाली स्कीम का नाम बताओ जो कि अभी एक लॉन्च की गई है। ओके, अब तो यार ये रट गया होगा सबको, रोजगार सेतु, वेल डन यार, रोजगार सेतु, इसको याद रखना, Rozgar Setu. Next, who is the director general of the Sports Authority of India? कौन भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक बन गए हैं? भाई सिंपल सा सवाल है, कौन अभी हाल ही में जो ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसके हेड बन गए? फटाफट से गाइस आंसर करेगा। Who has become the head या who is the head of the Sports Authority of India? Sports Authority of India के हेड कौन है? फटाफट से बताइए, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हेड कौन है? ओके, अब जरा देखना ध्यान से, वैसे तो आंसर बनता है option number 1, Olympic commission, Olympic channel commission, Olympic channel commission के मेंबर बने Narendra Batra. Narendra Batra Olympic channel commission के मैनेजर बने हैं। अजय महाजन केयर रेटिंग के हेड हैं, केयर रेटिंग के हेड है। संजय कोठारी चीफ विजिलेंस कमिश्नर हैं, चीफ विजिलेंस कमिश्नर। और ये हुडको के चेयरमैन बने हैं शिवदास मीना। एक बार फिर दोबारा सुन लो, शिवदास मीना हुडको के चेयरमैन बने हैं, Sanjay Kothari chief vigilance commissioner है, अजय महाजन केयर रेटिंग के हेड है, नरेंद्र बत्रा आपके ये आपके ओलंपिक चैनल कमीशन के मेंबर बने हैं और संदीप प्रधान को स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का हेड बनाया गया है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया। अगला सवाल, Who has been appointed as the CEO of the Food Safety Standard Authority of India? किसको भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर 4, अरुण सिंघल को। अरुण सिंघल को। टीएस त्रिमूर्ति को यूनाइटेड नेशन में इंडिया ने अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया है। ओके, तरुण बजाज ये इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी बने हैं। विभू प्रसाद कानूनगो ये डिप्टी गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का नाम है Bibhu Prasad Kanungo. TS Tirumurti United Nation में इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव हैं और तरुण बजाज इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी बने हैं। अरुण सिंघल ये food safety standard authority of India के सीईओ हैं और गोविंदा राजुलू चिंतला ये आपके नाबार्ड के, नाबार्ड के चेयरमैन बने हैं। गाइस इतना सभी के टिप्स पे क्लियर होना चाहिए। ओके, पांच सात सवाल हो गए। Next, to which state NABARD has sanctioned 1050 crore in the current fiscal for benefit of the farmers. मतलब कहने का लॉजिक ये है कि फार्मर्स को क्रेडिट प्रोवाइड किया जाए, इसके लिए फंड कौन देगा? तो नाबार्ड ने यहां पर पंजाब गवर्नमेंट को यहां पर फंड प्रोवाइड करने की बात करी है, कितना? 1050 करोड़, जिससे कि फार्मर्स एंड पुअर जितने भी पीपल है रूरल एरियाज में उनको क्रेडिट यहां पर मिल पाएगा। आंसर बनता है ऑप्शन नंबर पंजाब नहीं यार, क्या बोल गया, पंजाब, वेस्ट बंगाल। इससे पहले पंजाब को किया था बट अमाउंट अलग था, अभी ये वेस्ट बंगाल को दिया गया है। अब दोस्त जरा ध्यान से सुनना, वेस्ट बंगाल रिलेटेड एक चीज कोलकाता, कोलकाता, कोलकाता रिलेटेड एक चीज, यहां पर बंधन बैंक का हेडक्वार्टर है। अब मैं इन ऑप्शंस को आपको पढ़ा नहीं रहा हूं, आप लोग खुद देखिएगा। जैसे यहां की स्कीम है धनवंतरी, यहीं की एक और स्कीम है मेरे भाई जिसका नाम है अरुंधति, एक अभिनंदन, दो से ज्यादा बच्चे होने पर गवर्नमेंट जॉब नहीं है। उत्तरन स्कीम असम की है, प्लस यही की एक और स्कीम रही थी जिसका नाम है अपोनर अपोघर स्कीम। ओके, छत्तीसगढ़ ने अभी न्याय स्कीम लॉन्च करी थी। झारखंड ने बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीतांबर जल समृद्धि योजना और दूरदर्शन के साथ जो समझौता किया था वो भी आपका झारखंड ने किया था। प्लस इसके अलावा वीर शहीद फोटो हो खेल विकास स्कीम, ये भी आपकी इसी राज्य की है। I hope guys clear होगा। पंजाब नहीं बंगाल, अरे भैया मान तो लिए, मान लिए मेरे भाई, मान लिए, मान लिए, मान लिए, मान लिए। नेक्स्ट आगे बढ़े। वर्ल्ड मिल्क डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? किस दिन विश्व दूध दिवस के रूप में मनाया जाता है? भाई फटाफट से बताइए, वर्ल्ड मिल्क डे कब ऑब्जर्व करते हैं? विश्व दूध दिवस कब मनाया जाता है? <coughs> कब मनाया जाता है? आंसर बनता है मेरे भाई, it is observe on the first of June. जो वर्ल्ड मिल्क डे है आपका फर्स्ट ऑफ जून को ऑब्जर्व करते हैं। सर जरा ध्यान से देखिए, 28 मई, 29 मई, 30 मई और 31 मई, इस दिन क्या आता है? जहां तक मुझे याद है गोवा ने अपना स्टेटहुड डे मनाया था 30 को, 31 मई को थर्टी फर्स्ट मई को जो मनाया गया था वर्ल्ड एंटी तंबाकू डे मनाया गया था, 29 को United Nation peace keepers day आया था, 28 को मैं भूल रहा हूं, एक बार देख लेते पूरी लिस्ट। 28 मई को आया था वर्ल्ड हंगर डे, ठीक है, वर्ल्ड हंगर डे मतलब विश्व भूख दिवस। यही सारे डेज हम लोग आज 12 बजे पढ़ेंगे। 29 मई को आया था international day of United Nation peace keepers या संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस आया था। 29 मई को ही इंटरनेशनल एवरेस्ट डे मतलब अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस भी मनाते हैं। तो 29 तारीख को दो रहे, United Nation peace keepers day plus Everest day. Thirty मई को रहा था गोवा का स्टेटहुड डे मतलब गोवा का राज्य दिवस, और 31 मई को रहा था वर्ल्ड नो तंबाकू डे, विश्व तंबाकू निषेध दिवस। I hope so guys clear होगा यहां तक सारी चीजें, यहां तक सारी चीजें आप लोगों के क्लियर होनी, टिप्स पे क्लियर होनी चाहिए मेरे भाई। ओके, नेक्स्ट जरा देखना अगला सवाल, ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? किस दिन वैश्विक अभिभावक दिवस मनाया जाता है? पढ़ना नहीं है, जरा थोड़ा विजुअली चीजों को याद करने की कोशिश करना कि डेज पूरे के पूरे, ठीक है। ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स ये कब ऑब्जर्व करते हैं? तो दोस्तों ये भी आपका फर्स्ट ऑफ जून को ऑब्जर्व किया जाता है, ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। अब जरा ध्यान से सुनना, ट्वेंटीथ मई को क्या आता है? वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, प्लस इसके अलावा एक और डे आता है यहां पर world bee day, okay. National technology day नहीं, नेशनल टेक्नोलॉजी डे नहीं, नेशनल एंटी टेररिस्ट डे आपका इक्कीस, इक्कीस मई को आता है, और इंटरनेशनल टी डे। अभी कोल्ड में टी की जरूरत है मेरे भाई, संतोष सर सुन रहे हो तो चाय वाय भिजवा दो यार जल्दी से, ठीक है, भाभी के हाथ की चाय भिजवा दो जल्दी से, संतोष सर सुन रहे हो तो, सुन रहे होंगे संतोष सर। ट्वेंटी फिफ्थ मई को क्या आता है दोस्त? वर्ल्ड थायराइड डे ट्वेंटी फिफ्थ मई को आता है। अब बाकी के डे सारी पूरी लिस्ट से ही देख लेते हैं। ट्वेंटी मई को आता है आपका वर्ल्ड बी डे, विश्व मधुमक्खी दिवस, और बीस मई को आता है वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, विश्व मेट्रोलॉजी दिवस भी। इक्कीस मई को आपके तीन दिन हो गए, एक रहा इंटरनेशनल टी डे, अंतरराष्ट्रीय चाय दिवस। इक्कीस मई को रहा था यहां पर नेशनल एंटी टेररिज्म डे, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस, plus world day for cultural diversity for dialogue and development. तो एक ये याद करना, I think बाकी तो याद है। बाईस को आते हैं तो international day for biological diversity, मतलब जैव विविधता के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस बाईस मई को रहा। तेईस मई को दोस्तों दो दिन हो गए, वर्ल्ड टर्टल डे और international day to end obstetric fistula, ये भी आपका कब ऑब्जर्व किया जाता है मेरे भाई? तेईस मई को। पच्चीस को आता है वर्ल्ड थायराइड डे और इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे आपका पच्चीस मई को ऑब्जर्व किया जाता है। I hope so guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, यहां तक सभी के क्लियर होंगी। सर डेज एंड ऑबिचुरी याद नहीं होते। अच्छा अंजलि जी पहली बार जुड़ी हैं क्या आज? पहली बार आई हैं क्या? थोड़ा रुकिएगा, दो चार दिन आराम से बैठ के यहाँ पर बात बात करके जाइएगा ग्रुप में पूरा, ठीक है, पूरा चलते हैं। इनसे डेज पूछना, इनको तोते की तरह याद हो गए हैं, तो कंटिन्यू आया करिए। जो आप ये आती नहीं है ऐसे बिल्कुल कि आज आ गई, रिश्तेदारों की तरह आती हैं आप सेशन में, आज आ गए फिर कल आ गए, ऐसा नहीं, अपना घर है, रोज आया करिए, सुबह सात बजे आया करिए, थोड़ा जल्दी और आया करिए। तो वहां पर बच्चे होते हैं, वो आपस में डिस्कशन करते हैं, तो आप भी थोड़ा बतराया करिए उनसे, पूछा करिए ये डे कौन से दिन आता है, ये डे कौन से दिन आता है, ये डे कौन से दिन आता है, तो आपको याद हो जाएंगे। ऑबिचुरी याद नहीं होती, चलो मैं मानता हूं, बट डे याद नहीं होते ऐसा मैं गलत बात, ऐसा ऐसा झूठ नहीं बोलते, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Who is the author of the migration and mobility? Migration and mobility के लेखक कौन है? आंसर बनेगा दोस्त option number fifth, Ashwini Kumar. Ashwini Kumar is the author of the migration and mobility. Migration and mobility के ऑथर यहां पर अश्विनी कुमार। कल पढ़ाया था मैंने, द हिंदू में लंबा चौड़ा कॉलम आया था मेरे भाई, कोदा पहाड़ निकली चुईया, एक छोटा सा बुक लिखा था कि माइग्रेशन एंड मोबिलिटी इनकी बुक है जो कि जल्दी आने वाली है, अभी आई नहीं है, आने वाली है, बट अपन को तो पढ़ना है। माइग्रेशन मोबिलिटी अश्विनी कुमार की एक बुक है, माइग्रेशन के ऊपर है, इंटर स्टेट जो वर्कर्स होते हैं उनके ऊपर है। अब धर्मेंद्र राय, कुछ कुछ याद आ रहा है? धर्मेंद्र राय, यशवंत सिन्हा, इनकी ऑटोबायोग्राफी आई अभी, रिलेटेंटलेस, रिलेटेंटलेस, सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागवेकर, इन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है। किसकी लिखी थी वो, कुछ याद आ रहा है? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ किसकी थी? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ a biography of Manohar Parrikar, याद आ रहा है? अब माइंड मैप धर्मेंद्र राय की है, ये भी याद करना मेरे भाई। क्लियर है मेरे भाई? इतना क्लियर है ना? सही। नेक्स्ट देखना जरा, पूरी लिस्ट दे दे रहा हूं। Dharmendra Rai, the thin mind map book, इसके ऑथर है धर्मेंद्र राय, एक नंबर में पूछी जाती बुक। सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागवेकर ने लिखी है an extraordinary life, a biography of the Manohar Parrikar. Manohar Parrikar साहब की बायोग्राफी, इसका नाम है एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइफ, इसके ऑथर का नाम है सदगुरु पाटिल और Maya Bhushan Nagwekar. The thin mind map book के ऑथर का नाम है धर्मेंद्र राय। और दोस्त यशवंत सिन्हा की बात करते हैं, इन्होंने यशवंत सिन्हा की जो ऑटोबायोग्राफी है ना, इसका नाम है relentless, relentless. I hope guys इतना क्लियर होगा सभी के, इतना सभी के टिप्स पे क्लियर होगा, इतना क्लियर है तो यार सेशन को लाइक कर दो दोस्त, <coughs> फटाफट सेशन को लाइक कर दो, फिर हम लोग बढ़ते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ। <coughs> एक सेकंड यार, जब तक तुम पढ़ो, देखो फोटो देखो कितना जोर का लगा है। आवाज आ रही है ना मेरी? Hello hello hello, mic testing 1 2 3 1 2 3 1 2 3, hello hello hello, Jimmy Jimmy Jimmy, आजा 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 मेरे भाई, आवाज आ रही है मेरे भाई? Mic testing mic testing, okay चलिए ठीक है मेरे भाई। जो पंजाब गवर्नमेंट नहीं है ना, इन्होंने भी कहा है कि जो लिकर नहीं है लिकर, इसके ऊपर हम लोग कोविड सेस लगाएंगे। मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि सेस होता क्या है। सर ये एक प्रकार का टैक्स होता है, it is a kind of tax, ठीक है, it is a kind of tax. और सर इसका एक पर्पस होता है, ये एक पर्पस के लिए लगाया जाता है और जिस पर्पस के लिए लगाते हैं उसी पर्पस के लिए इस अमाउंट को यूज, जैसे कि फॉर एग्जांपल लिकर है, अब लिकर के ऊपर कोविड सेस लगाया जा रहा है। अब सेस कौन सा? कोविड सेस। तो कोविड की कहीं ना कहीं उद्धार के लिए, उद्धार मतलब कोविड से लड़ने के लिए इस अमाउंट को यूटिलाइज किया जाएगा। अब ये कोविड सेस के रूप में जो पैसा आएगा तो इस बीमारी से लड़ने के लिए यूज किया जाएगा। जैसे गौ कल्याण सेस, अब गौ कल्याण सेस किसके लिए घर बनाएंगे? हमारे लिए थोड़ी कि आशीष गौतम के लिए गौ कल्याण सेस से घर बनना है। जितनी भी गायें हैं उनके लिए मेरे भाई काउ शेल्टर्स बनेंगे, ठीक, गौशाला बनेंगी, तो गौ कल्याण cess. Secondary and higher education cess हो गया, मतलब कि सेकेंडरी और हायर एजुकेशन के लिए जो पैसा खर्च किया जाता है वो इस इसके रूप में जो पैसा आता है उसको लेते हैं। स्वच्छ भारत सेस, स्वच्छ भारत के लिए पैसा यूज किया जाता है। कृषि कल्याण सेस, सारे के सारे भी एग्जाम्पल है बिल्कुल जेन्युइन। इसके बाद अभी एक आ रहा है क्लेमिटी सेस, आप लोगों को पता है ना क्लेमिटी सेस, सरकार क्लेमिटी सेस लगाने की बात करी गुड्स एंड सर्विस टैक्स पे। तो वैसे ही आपको याद रखना है कि पंजाब गवर्नमेंट का कहना है कि हमारे यहां पर पटियाला पैक ज्यादा चलता है तो पटियाला पैक महंगा कर दिया जाए, तो लिकर को उन्होंने कोविड सेस और उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा।
इतना याद रखना। ये गौ कल्याण सेस लगाया था उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने, गौ कल्याण सेस उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट यार, each year second June Telangana celebrates formation day. हर साल 2 जून को तेलंगाना का गठन दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, तेलंगाना का फॉर्मेशन डे कब आता है? तो तेलंगाना का फॉर्मेशन डे आपका 2 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, जो कि आपकी मूसी नदी के किनारे बसी हुई है। मुख्यमंत्री का नाम है के चंद्रशेखर राव और गवर्नर का नाम है Tamilisai Soundararajan. And she is a first women, first women governor of, governor of the Telangana. और ये तेलंगाना की पहली महिला, मुख-, पहली महिला गवर्नर है, इस बात को याद रखना। कैपिटल रही हैदराबाद, जो कि मूसी नदी के किनारे है। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव और गवर्नर का नाम तमिलिसाई सौंदरराजन। एक और इंपॉर्टेंट, अमराबाद टाइगर रिजर्व, एग्जाम का क्वेश्चन आया था यहां पर, I think पता नहीं क्या न्यूक्लियर व्यूक्लियर सर्च किया जा रहा था, उस वजह से न्यूज में रहा था, द हिंदू में आया था लंबा चौड़ा कि अमराबाद टाइगर रिजर्व में कुछ सर्चिंग चल रही, बट कुछ मिला नहीं मेरे भाई। तो अमराबाद टाइगर रिजर्व आपकी कहां पर है? यहीं पर। इसके अलावा ठीक है, कासू ब्रह्मानंदा रेड्डी, महावीर हरीना वनस्थली, ठीक है, एंड मृगवानी। कासू ब्रह्मानंदा रेड्डी, महावीर हरीना वनस्थली एंड मृगवानी, ये नेशनल पार्क्स रहे। कबाल, पखाल और मंजीरा, ठीक है, इसी फ्लो में याद रखना, कबाल, पखाल, मंजीरा, ये आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी रही। और अमराबाद टाइगर रिजर्व भी आपका तेलंगाना में स्थित है। तेलंगाना की एक स्कीम है, इसका नाम है रायतू बंधु। और तेलंगाना जो है ना 2020 को ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मना रहा है, मतलब ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2020 को कौन सा स्टेट मना रहा है, इसका नाम है तेलंगाना। I hope guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, यहां तक आपके सारी चीजें क्लियर होंगी। ओके, अब अभी तक हम लोगों ने जून में कौन-कौन से डे सेलिब्रेट कर लिए हैं? सर जून में आपने जो अभी तक डे सेलिब्रेट करे हैं उनमें हम लोग डेज की बात करते हैं दोस्त, तो कौन-कौन से डेज रहे? तो यहां पर सबसे पहले तो आया था ग्लोबल मिल्क डे, ठीक है, वर्ल्ड मिल्क डे रहा था। अंजलि जी देखो ऐसे याद होता है, अब डेली डेली रिवाइज करना पड़ेगा। World milk day, world milk day 1 जून को रहा। फिर 1 जून को ही हम लोगों ने मनाया था ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स, और 2 जून को यहां पर आ गया तेलंगाना का, तेलंगाना का मेरे भाई statehood day, statehood day. I hope so guys clear होगा। नेक्स्ट देखिएगा, लंबी चौड़ी न्यूज दिख रही है ना, बट है कुछ नहीं है इसमें, बहुत छुटकू सी न्यूज है। डीआरडीओ ने क्या बनाया, एक अल्ट्रा स्वच्छ, अल्ट्रा स्वच्छ बनाया है। अब ये अल्ट्रा स्वच्छ है क्या? ये, ये आपको एक कैबिनेट टाइप का नहीं, ये आपको कैबिनेट टाइप का नहीं दिख रहा अल्ट्रा स्वच्छ, ये सॉरी यार, सॉरी यार, इरिटेट हो रहे होगे, इसको माफ करना।
ये कैबिनेट टाइप का, अलमीरा टाइप का आपको नहीं दिख रहा। इसमें क्या होगा, जितने भी आपके गैजेट होंगे, जितनी भी आपकी कह सकती है फाइल्स होंगी, इन सभी को सैनिटाइज करने का काम किया जाएगा। तो यही सवाल आ सकता है किसने बनाया है। तो डीआरडीओ ने क्या किया है, एक डिसइंफेक्शन यूनिट बनाई है जिसका नाम है अल्ट्रा स्वच्छ, to disinfect the wide range of materials including personal protective equipment, जो पीपीपी होते, पीपीई होते हैं, मतलब कि शूज हो गए आपके जो आपने पहन रखी होती, गाउन हो गई, वो जैसे कि फॉर एग्जांपल जो फ्रंटलाइन वर्कर्स पहने, डॉक्टर्स वगैरह पहन रहे हैं, तो ये पीपीई क्या होता है, इसको सैनिटाइज करने के लिए, इवन जो मटेरियल्स है इसमें इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स या फैब्रिक्स होती है, इनको सैनिटाइज करने के लिए ये अल्ट्रा स्वच्छ बनाया गया। और ये किसने बनाया, डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। 1958 में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। चेयरमैन का नाम है जी सतीश रेड्डी। फिर दोबारा सुन लीजिए, डीआरडीओ ने क्या बनाया है, एक अल्ट्रा स्वच्छ करके एक अभी डिसइंफेक्शन यूनिट बनाई है, ये आप लोग देख सकते हैं। जो डीआरडीओ है 1958 में बना था, 1958 में, मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष का नाम, चेयरमैन का नाम है जी सतीश रेड्डी। ठीक है, जी सतीश रेड्डी इसके चेयरमैन है। I hope so guys clear होगा। ओके, नेक्स्ट देखना, ये भाई अपना ना तुम लोगों की तरह पढ़ रहा है, इसमें मैं ही पढ़ा रहा हूं, ये तुम्हारा भाई पढ़ रहा है। अब हो क्या रहा है जरा देखना। Virtual classes of for the school student under the name of the first bell began in Kerala through the Kite Victers channel. देखो केरल में फर्स्ट बेल नाम से स्कूली छात्रों के लिए वर्चुअल, वर्चुअल क्लासेस अभी शुरू की गई हैं। मतलब केरल राज्य सरकार की बात करें, केरल में बात करते हैं तो स्कूल के जितने भी विद्यार्थी हैं, जो भी स्कूल के स्टूडेंट हैं, उनकी जो भी कह सकते हैं कि पढ़ाई है वो रुके नहीं, उनकी जो स्टडी है प्रॉपर उसी तरीके से स्मूथली चलती रहे, इसके लिए उन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया। या प्रोग्राम की बात करते हैं तो इन्होंने जो स्टूडेंट के लिए वर्चुअल क्लासेस शुरू करी, जैसे कि आप लोग पढ़ रहे हैं, it is, it is called the virtual classes. और ये वर्चुअल क्लासेस किस नेम से रहेंगी, फर्स्ट बेल के नाम से रहेंगी, और ये केरल में शुरू की गई है, इसको याद रखना है। ओके, केरल ने अभी हाल ही में वर्चुअल क्लासेस शुरू करी है फर्स्ट बेल के नाम से, और किस चैनल के माध्यम से होंगी, काइट विक्टर्स चैनल। बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये कि फर्स्ट बेल जो वर्चुअल क्लासेस है किस स्टेट ने लॉन्च करी है, किस स्टेट ने शुरू करी है, तो गाइस इसका नाम है Kerala. I hope so clear होगा। नेक्स्ट देखना, Vishwas Mehta took charge as the chief secretary of the Kerala. Vishwas Mehta ने केरल के नए मुख्य सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है। तो केरल के नए मुख्य सचिव कौन बने, विश्वास मेहता। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। मुख्यमंत्री का नाम है पिनाराई विजयन और गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान। ये एग्जाम में आया था। केरल के गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन और कैपिटल का नाम है तिरुवनंतपुरम। और अभी केरल के जो चीफ सेक्रेटरी बने विश्वास मेहता, और वर्चुअल क्लासेस शुरू करी गई है, किसका नाम, उसका नाम क्या, फर्स्ट बेल। क्या नाम है दोस्तों, फर्स्ट बेल। अच्छा, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट, केरल की दो स्कीम है, विजयमृतम और सहचरी।
विजय मृतम और सहचरी केरल की दो स्कीम है। I hope so guys clear होगा यहां तक सारी चीजें। ओके, यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी। देखो सुनो, एक चीज और मैं बोल रहा हूं, मुझे बच्चों की थोड़ी कंप्लेंट आ रही है, तुम लोग कमेंट वगैरह उल्टे सीधे करते रहते हो, गलती से ब्लॉक हो जाओगे, इसलिए कोई भी वल्गर कमेंट मत किया करो, ठीक है। कोई भी वल्गर कमेंट मत किया करो, अच्छी चीज नहीं होती, अच्छी आदत नहीं है। ये पता चलता है कि कैसे आप लोगों को संस्कार है, तो थोड़ा ध्यान रखा करो, ठीक है। अपन लोग सभी भाई बहन है, सभी लोग अच्छे से रहिए, बेहतर रहिए, ध्यान से ध्यान रखिए, ठीक है। कुछ भी गंदा कमेंट मत करिए। नेक्स्ट यार, यार काफी शानदार स्कीम लॉन्च करी है सरकार ने, काफी शानदार स्कीम है। आप लोगों ने स्ट्रीट वेंडर देखे ना, जो रोड साइड जो दुकान लगाते हैं, अब उनका क्या होगा यार, उनकी तो सारी की सारी जो, जो दुकानें लगाते हैं उनके पास तो सोर्स ऑफ इनकम कुछ है नहीं है। अब वो क्या करेंगे, अपने दिन डे, डेली रोज के जो काम होते हैं उनके लिए पैसा कहाँ से लाएंगे। तो सरकार एक लोन स्कीम ले आई है, ठीक है, स्ट्रीट वेंडर्स के लिए स्पेशली ये लेकर आई है और बोला है कि हम आपको दस हजार रुपए का लोन देंगे, और अगर आप बिल्कुल जो टाइम है ना उस टाइम में, जैसे एक, एक साल का लोन दे दिया, यहां पर क्लियरली मेंशन है, अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा, दस हजार का लोन दे रहे हैं, दस हजार का लोन है भाई, आप लोग आराम से इसे एक साल में इक्वल इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हो। आपने अगर टाइम से पे किया तो आपको सेवन परसेंट की तो छूट दी जाएगी, टाइम से पे करते हो तो सेवन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा, प्लस इसके बाद जो नेक्स्ट टाइम आप लोन लेने आओगे तो आपको बीस हजार रुपए का लोन आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि आपका क्रेडिट स्कोर बेहतर हो गया है। तो यहां पर कहा गया है street vendors to get the credit without the collateral, मतलब बिना किसी प्रतिभूति के, बिना कुछ गिरवी रखे जो भी स्ट्रीट वेंडर्स होंगे यहां पर उनको उधार दिया जाएगा। तो स्ट्रीट वेंडर्स को सरकार के द्वारा क्या दिया जाएगा, ऋण उपलब्ध कराया जाएगा बिना किसी प्रतिभूति को गिरवी रखे। फॉर एग्जांपल आशीष की बात करें, आशीष गया बैंक में लोन लेने के लिए, तो अब उसने कहा कि सर मुझे पैसा चाहिए उधार, तो उन्होंने कहा कि चलो ठीक है कुछ गिरवी रख दो, तो मैंने अपनी बुलेट उठाई और उनको गिरवी रख दी। तो it is called what, it is called the collateral, ये कोलेट्रल है। अब विदाउट कोलेट्रल होता है, विद कोलेट्रल होता है। जो आप प्रतिभूति गिरवी रख रहे हो, जो सिक्योरिटी गिरवी रख रहे हो, इसको आप कोलेट्रल बोलते हैं। इसके अलावा विदाउट कोलेट्रल रहता है कि भाई बिना इसके ही लोन आपको मिल रहा है। समझ में आ रहा है? अब जरा पूरी की पूरी स्कीम को ध्यान से समझना। Government has unveiled PM, PM Svanidhi, इसका नाम है स्वनिधि, इसे पढ़ना Svanidhi scheme to provide affordable loan to the street vendors. सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स को किफायती लोन या किफायती ऋण देने के लिए पीएम स्वनिधि योजना का अनावरण किया है। बड़े ध्यान से सुनिएगा, पीएम स्वनिधि योजना का मतलब क्या है सर? ये एक योजना है जिसके अंतर्गत जो भी स्ट्रीट वेंडर्स नहीं है उनको अफोर्डेबल लोन मतलब कि सस्ता ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। इस पीएम स्वनिधि का पूर्ण रूप बनता है प्रधानमंत्री, इस एब्रीवेशन की फुल फॉर्म बनती है प्रधानमंत्री street vendor, street vendor स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर निधि। भैया ध्यान से सुनिएगा, इसे आप लोग इस तरीके से लिखिएगा, ठीक है, इस तरीके से लिखिएगा, स्वनिधि, स्वनिधि तो याद रहेगा। Street vendors Atmanirbhar, street vendors Atmanirbhar Nidhi, clear है मेरे भाई। निधि मतलब होता है फंड, मतलब पैसा। तो स्वनिधि मतलब क्या रहा यहां पर कि पीएम स्वनिधि एक स्कीम है जो कि अफोर्डेबल लोन इसके अंतर्गत उपलब्ध कराया जाएगा स्ट्रीट वेंडर्स को। इसकी फुल फॉर्म बनती है प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। जाना नहीं है, सुनना जरा। कहा था ना सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम आएगी तो ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे क्योंकि एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पहला point he, housing and urban affair ministry launch the scheme. किस मंत्रालय ने इस स्कीम को लॉन्च किया? Housing and urban affair ministry ने। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने इस योजना को शुरू किया है। स्कीम का टारगेट क्या है? 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को यहां पर बेनिफिट दिलाना। मतलब योजना में 50 लाख से अधिक जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको लाभान्वित करने का यहां पर लक्ष्य रखा गया है। जो ये योजना है ना, इसकी जो ड्यूरेशन रहेगी टिल मार्च 2022 है, मतलब मार्च 2022 तक इस रो-, योजना के अंतर्गत ऋण उपलब्ध यहां पर कराया जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखना मेरे भाई। The vendors can avail a working capital loan up to 10,000। इसके अंतर्गत क्या होगा? वर्किंग कैपिटल मतलब होता है कार्यशील पूंजी। कार्यशील पूंजी की बात करते तो आपकी दिन प्रतिदिन की जो भी क्रियाएं होती हैं एक व्यवसाय में बात करें तो उनको अकम्प्लिश, उनको कंप्लीट करने के लिए जो फंड की रिक्वायरमेंट होती है it is called the working capital, कार्यशील पूंजी। फॉर एग्जांपल रॉ मटेरियल लाना, लेबर को पे करना, डेली बेसिस पे अगर हम लोग बात करें तो इसको बोलते हैं हम लोग वर्किंग कैपिटल। उस वर्किंग कैपिटल के लिए इन स्ट्रीट वेंडर्स को यहां पर 10,000 रुपए का ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है, जो कि रिपेबल रहेगा मंथली इंस्टॉलमेंट में in the tenure of 1 year. एक, एक शब्द इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, एक साल में मंथली इंस्टॉलमेंट होंगी और मंथली इंस्टॉलमेंट में ये 10,000 रुपए इन्हें रीपे करने पड़ेंगे। अगर भाई ने अपना टाइमली रीपे कर दिया, मतलब ऑन टाइमली कर दिया या उससे पहले रीपेमेंट कर जाता है, तो उसको यहां पर इस ऋण पर 7% की 7% का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा। इंटरेस्ट सबवेंशन मतलब होता है कि जो ब्याज है उसमें छूट दी जाएगी 7% पर एनम बेसिस पे, ये आपको याद रखना है। इसे यहां पर इन्होंने सब्सिडी बोल दिया, इंटरेस्ट सबवेंशन बोलिए, इंटरेस्ट सब्सिडी बोलिए, बात एक ही यहां पर पड़ेगी। अगर जो वेंडर है ना ये रीपे करता है इंस्टॉलमेंट इन टाइम और अर्लियर, तो उसको बोला गया है कि उसका क्रेडिट स्कोर बेहतर हो जाएगा और इसकी वजह से क्या होगा कि वो यहां पर हायर अमाउंट के लिए कहीं ना कहीं ऋण ले सकता है। और टर्म लोन मतलब होता है एक साल से ज्यादा का ऋण ले सकता है 20,000 रुपए का। भाई मेरे सुनो, हल्के में मत लेना स्कीम को, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसे पूरा का पूरा रट लेना, ठीक है, पूरा का पूरा इसे मेरे भाई रट लेना। ओके, क्लियर है? नेक्स्ट यार ध्यान से सुनना। Yes Bank Limited has acquired 24.19% stake in the Dish TV India Limited. Yes Bank Limited ने Dish TV India Limited में 24.19% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है। भाई देखो सवाल इस तरीके से बनेगा, which bank has acquired 24.19% stake in Dish TV India Limited? किस बैंक ने Dish TV India Limited में 24.19% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? गाइस सा बंदा? Yes bank. ओके, दूसरा, यस बैंक ने अभी हाल ही में डिश टीवी इंडिया लिमिटेड में कितना परसेंट स्टेक एक्वायर किया है? 24.19% का स्टेक एक्वायर किया है। या तीसरा सवाल, यस बैंक ने 24.19% का स्टेक किसमें एक्वायर किया है? तो डिश टीवी इंडिया लिमिटेड में। आई होप गाइज यहां तक क्लियर होगा, यहां तक सभी के क्लियर होगा। ओके, नेक्स्ट देखना, यस बैंक 2004 में बना था। एमडी एंड सीईओ का नाम है प्रशांत कुमार, रिसेंटली बने हैं। हेडक्वार्टर की बात करते हैं, मुंबई महाराष्ट्र इसका हेडक्वार्टर है। और टैगलाइन इसकी है experience are expertise, experience are expertise. अभी इसी पर तो भाई बहुत सारी दिक्कतें आ गई थी, तो इसमें फिर एसबीआई ने स्टेक खरीद लिया, फिर इसके जितने भी डिपॉजिटर्स हैं उनको भी बोला गया कि आप इससे ज्यादा नहीं कह सकते, विड्रॉ कर सकते हैं, मॉरेटोरियम पीरियड में लाया गया। तो ओवरऑल बहुत सारे ये न्यू रीजन की वजह से न्यूज में रहा है, तो उसको भी याद रखना है। नेक्स्ट यार, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, दूसरी बार न्यूज में आ रहा है। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इन्होंने खेलो इंडिया ई पाठशाला एक यहां पर प्रोग्राम लॉन्च किया है। भारतीय खेल प्राधिकरण ने क्या किया है कि एक खेलो इंडिया ई पाठशाला प्रोग्राम लॉन्च किया है नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के साथ मिलकर। जो राष्ट्रीय खेल महासंघ है ना, या राष्ट्रीय खेल महासंघों के साथ मिलकर भारतीय खेल प्राधिकरण ने एक अभी खेलो इंडिया ई पाठशाला का शुभारंभ किया है। ये है क्या सर? ये क्या करेगा, इस प्रोग्राम के माध्यम से ऑनलाइन कोचिंग प्रोवाइड की जाएगी, ऑनलाइन एजुकेशन प्रोग्राम चलाए जाएंगे। किस चीज के लिए? जो भी एथलीट नहीं है, जितने भी जमीनी स्तर पर एथलीट हैं, उनको स्पोर्ट्स से रिलेटेड एजुकेशन देने के लिए, उनको स्पोर्ट्स से रिलेटेड ऑनलाइन कोचिंग देने के लिए यहां पर एक प्रोग्राम लॉन्च किया है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने। इसका नाम है खेलो इंडिया ई पाठशाला। क्लियर है? अब एक सवाल उठता है, सर स्पोर्ट्स मिनिस्टर का नाम क्या है? दोस्त मेरे भाई, किरण रिजिजू, किरण रिजिजू। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है किरण रिजिजू, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? Arunachal west, Arunachal west. Okay, अब एक और, Khelo India youth games, Khelo India youth games, इसका थर्ड एडिशन कहां पर रहा था और इसको मेडल टैली में कौन से स्टेट ने टॉप किया था? तो थर्ड एडिशन रहा था आपका असम के गुवाहाटी में, असम के गुवाहाटी में रहा था थर्ड एडिशन, और इसको महाराष्ट्र ने टॉप किया था दोस्त। किसने टॉप किया था? महाराष्ट्र ने इसको टॉप किया था। ये एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट बनेगा एग्जाम के लिए। टॉप किसने किया था मेरे भाई, और इसमें यहां पर टॉप पर कौन रहा है? इवन किस स्टेट ने मेडल टैली को टॉप किया था? तो महाराष्ट्र ने मेडल टैली को टॉप किया था, और थर्ड एडिशन जो रहा था वो असम के गुवाहाटी में रहा था। क्लियर है? इतना क्लियर होना चाहिए दोस्त। नेक्स्ट देखना, ये दो स्पोर्ट्स पर्सन है, इनको भी यहां पर नॉमिनेट किया गया है। किस चीज के लिए? Boxing Federation of India has recommended Amit Panghal, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना था।
अमित पंघाल, देखो मैंने बोलता हूं ना, जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो हमेशा कहीं ना कहीं न्यूज में रहता ही है, ठीक है। अंकिता रैना एग्जाम में आया, अगेन उन्हें रिकमेंड किया गया अवार्ड के लिए। अब अमित पंघाल को भी यहां पर रिकमेंड किया गया है। Boxing Federation of India has recommended Amit Panghal and Vikas Krishnan for the Rajiv Gandhi Khel Ratna award. कभी नहीं एग्जाम में आएगा किसको यहां पर राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया। पूछेगा तो ये पूछेगा कि दिया किसको, नॉमिनेशन नहीं पूछ रहा। तो अपने को क्या याद रखना है, अपने को याद रखना है Amit Panghal, Amit Panghal and Vikas Krishnan both are related to the which sport, दोनों ही किस खेल से संबंधित है, both are related to the boxing, दोनों ही आपके दोस्त बॉक्सिंग से संबंधित है। क्लियर है मेरे भाई? फर्स्ट खेलो इंडिया गेम्स रहे थे आपके न्यू दिल्ली में, सेकंड पुणे में, थर्ड वन गुवाहाटी में। First winter Khelo India games रहे थे, फर्स्ट विंटर गेम्स रहे थे लेह में, और मतलब फर्स्ट फेज रहा था लेह में, सेकंड फेज रहा था गुलमर्ग में। अरे वाह, first Khelo India university game रहे भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर और कटक दोनों में रहे थे। बहुत बढ़िया मेरे भाई, क्या बात है, शानदार यार। सिक्स थाउजेंड के लिए अगेन धन्यवाद मेरे भाई, दिल से शुक्रिया। ठीक है, नेक्स्ट। सरकार खेल रही है यार बहुत, ऐसा नहीं हम खेलेंगे मेरे भाई, ऐसे सरकार कैसे खेल रही है? मतलब कभी अभी निर्मला सीतारमन जी आती प्रेस कॉन्फ्रेंस में, hello hello mic testing mic testing, मैं आज से माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस की डेफिनेशन चेंज कर रही हूँ। मोहतरमा सॉरी माफ करिएगा, उन्होंने क्या किया, जो है निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री हैं, श्री श्रीमती जी है, उन्होंने क्या किया कि माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस की परिभाषा बदल डाली। किसको माइक्रो कहा जाए, पहले अलग-अलग कैटेगरी थी, मैन्युफैक्चरिंग के लिए अलग थी, सर्विसेज के लिए अलग थी, अब दोनों को क्लब कर दिया, कहा कि मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज के लिए एक ही डेफिनेशन रहेगी, चाहे मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड माइक्रो एंटरप्राइजेस हो, चाहे सर्विसेज से रिलेटेड माइक्रो एंटरप्राइज हो, उन दोनों की डेफिनेशन सेम रहेगी। और मेरे भाई कल फिर इन लोगों ने बदल दी, इनका मन चल रहा है, कल इन्होंने मेरे भाई फिर बदल दी। क्या बदला है वो जरा मैं बता दे रहा हूं, उस पर गौर फरमाइएगा, एग्जाम के लिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम या micro small medium enterprise. Micro enterprise कौन सी है? सबसे पहले तो देखिए मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज दोनों के लिए यहां पर सेम है, ठीक है। अब बोला गया यहां पर क्या, पहली चीज तो इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर। पहले इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे था, टर्नओवर के बेसिस पे ला, लाने की बात हो रही थी, फिर टर्न-, टर्नओवर वाले को कैंसिल कर दिया गया। अब इन्होंने टर्नओवर और इन्वेस्टमेंट दोनों को क्लब कर दिया है, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम। एक करोड़, पांच करोड़, दस करोड़, टेन करोड़, फिफ्टी करोड़, एंड यहां पर आ गया मेरे भाई एंड टू फिफ्टी करोड़, ठीक है। ये यहां पर डेफिनेशन इन लोगों ने चेंज कर दी है, जरा ध्यान से सुन लीजिए, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहां से पूछा जाएगा, ठीक है, एग्जाम में यहां पर पूछा जाएगा। एक मिनट, एक सवाल जरा मुझे बताइएगा, who is MSME minister? MSME minister कौन है? एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? फटाफट से बताइए, एमएसएमई मिनिस्टर कौन है मेरे भाई? ओके, एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? नितिन जयराम गडकरी आपके MSME minister, micro small medium enterprises ministry देख रहे हैं, और उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी बनती है दोस्त वो आपकी बनती है नागपुर महाराष्ट्र। नागपुर महाराष्ट्र से वह आपके सांसद चुने गए हैं। इसके अलावा याद रखना है एमएसएमई रिलेटेड एक पॉइंट मुझे देखना है, जस्ट उसको ओपन कर लूं फिर मैं आप लोगों को पूरा का पूरा ये सेशन लेकर चलते हैं हम लोग। ओके, एक सेकंड दोस्त बस। <coughs> इनका कहना क्या है कि माइक्रो एंटरप्राइज वो रहेंगी जिनका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम का है और टर्नओवर पांच करोड़ से कम का है। स्मॉल एंटरप्राइज वो रहेंगी जिनका जो इन्वेस्टमेंट है वो दस करोड़ से कम का है और एनुअल टर्नओवर पचास करोड़ से कम का। टर्नओवर मतलब होता है कुल मिलाकर सेल और इन्वेस्टमेंट मतलब होता है कैपिटल, जिस कैपिटल से उसे स्टार्ट किया गया है। ओके गाइस, इस बात को और याद रखना है। इसके बाद यहां पर आता है फिफ्टी करोड़ की बात की जा रही है कि अगर ये देखो चेंज किया गया है, ये यहां पर चेंज किया गया है, ठीक है, एक पांच दस पचास यहां पर और बीस और यहां पर बीस लिखा हुआ था ना, बीस और सौ लिखा हुआ था, अब बीस और सौ को हटाकर पचास करोड़ कर दिया कि मीडियम एंटरप्राइज के लिए बीस करोड़ नहीं होगा, थोड़ा ज्यादा करना पड़ेगा। पचास करोड़ से कम का अगर उनका इन्वेस्टमेंट है और ढाई सौ करोड़ से कम का अगर उनका टर्नओवर है तब जाकर उसको हम लोग मीडियम एंटरप्राइज बोलेंगे। गाइस ये वाला पॉइंट समझ में आया है? ये वाला आया कि नहीं आया? जो डेफिनेशन थी ना पहले, डेफिनेशन को क्लियरली बोल रखा था बीस और सौ, यहां पर बीस करोड़ और सौ करोड़ मेंशन था, अब यहां पर जो अमाउंट कर दिया वो पचास करोड़ और ढाई सौ करोड़ कर दिया है। ओके, इस बात को और याद रखना है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए फोकस करके चलना, एक एक नंबर में एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। नेक्स्ट लास्ट न्यूज अपने सेशन की तो काफी इंपॉर्टेंट है। SpaceX spacecraft successfully docks with the ISS. अब आईएसएस है क्या है? आईएसएस है मेरे भाई international space station. International space station में ह्यूमन को यहां पर पहुंचाया गया है और अभी फर्स्ट टाइम है कोई प्राइवेट बेसिस पे यहां पर पहुंचाया गया। क्या है वो पूरा मैं समझा देता हूं, देखना। एक स्पेस क्राफ्ट है, इसका नाम है क्रू ड्रैगन। इसको स्पेस एक्स ने बिल्ड किया है और इसने क्या किया है, जो एस्ट्रोनॉट नहीं है, एस्ट्रोनॉट है, नासा के ही एस्ट्रोनॉट रहे थे, इनको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में सक्सेसफुली लैंड किया है। जो स्पेस एक्स है ना, ये फर्स्ट प्राइवेट कंपनी बन गया है जिसने कि ह्यूमन स्पेस फ्लाइट को ऑर्बिट में लॉन्च किया है। Most important, SpaceX become the first private company to launch the people into the orbit and a feat achieved by US, Russia and China. Overall अगर हम लोग बात करें तो फर्स्ट प्राइवेट कंपनी जिसने कि अभी तक अगर हम लोग बात करें ह्यूमन स्पेस फ्लाइट या यूं कहें कि जो पीपल है उनको ऑर्बिट में लॉन्च किया, तो आंसर बनता है स्पेस एक्स। और इसने नासा के जो दो एस्ट्रोनॉट है इनको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में पहुंचाया था। रॉकेट की बात करें जिसके माध्यम से पहुंचाया गया, उसका नाम है फॉल्कन नाइन। फॉल्कन नाइन इसका नाम है, which carried the spaceship into the orbit and was also built by the SpaceX. और उसको भी मेरे भाई किसने बनाया था? स्पेस एक्स ने बनाया था। It is done under the Demo two mission of the NASA and SpaceX. SpaceX और नासा का एक मिशन रहा था डेमो टू, उसके अंतर्गत इसे बनाया गया। अब दो इंपॉर्टेंट बात यहां पर निकल कर आती है। पहली देखना, जो नासा है ना, इसने नासा ने निजी कंपनी स्पेस स्पेस एक्स के रॉकेट से दो अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन भेजा। अंतरिक्ष यात्री का नाम है, अंतरिक्ष यात्री का नाम है डग हार्ले, इंपॉर्टेंट, और दूसरा बॉब बेनकेन, ये नाम इंपॉर्टेंट बनेगा। देखो स्पेस एक्स नाम याद रखना है, फॉल्कन 9 याद रखना है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में दो जो एस्ट्रोनॉट को भेजा गया उनका नाम क्या है, डग हार्ले और बॉब फैनकिन, बॉब बेनकिन। और जिस स्पेसक्राफ्ट से भेजा गया उसका नाम है क्रू ड्रैगन, क्रू ड्रैगन, ये इंपॉर्टेंट बनेगा मेरे भाई, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बनेगा। इसके अलावा देखो तीन चार सवाल बनेंगे यहां पर। और यात्रियों को जिस, जिस क्रूज कैप्सूल के माध्यम से ले जाया गया उसका नाम है क्रू ड्रैगन। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में आ सकता है। इसका नाम क्या है जिसके माध्यम से जिसके माध्यम से रॉकेट के माध्यम से भेजा गया उसका नाम तो है फॉल्कन 9। जिस स्पेस क्राफ्ट से भेजा गया उसका नाम है क्रू ड्रैगन। जिन दो एस्ट्रोनॉट को भेजा गया नासा के उनका नाम क्या है, तो एक का नाम है डग हार्ले और दूसरे का नाम है बॉब बेनकिन। गाइस क्लियर है ये? ये सभी का क्लियर होना चाहिए। एक बार लाइक बटन पे प्रेस कर देना फटाफट से। यहां तक क्लियर है तो एक बार लाइक बटन पे प्रेस कर दो फटाफट से मेरे भाई। ओके चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अरे अभी तो और बाकी है। Reserve Bank of India has approved the extension of the tenure of Lakshmi Vilas Bank. आज के द हिंदू की ये न्यूज है। जो लक्ष्मी विलास बैंक के एमडी एंड सीईओ, इनका नाम है सुब्रमण्यन सुंदर। इनका जो टेनर है ना उसको छह महीने और एक्सटेंड कर दिया गया। अब ये नवंबर तक बने रहेंगे। तो अभी आपको सिर्फ इतना याद रखना है टिल नवंबर कि लक्ष्मी विलास बैंक के, what is the name of the MD and CEO of Lakshmi Vilas Bank, या लक्ष्मी विलास बैंक के एमडी और सीईओ का नाम क्या है, तो सुब्रमण्यन सुंदर। एक लाइन में याद रखना सुब्रमण्यन सुंदर। एक और अपॉइंटमेंट है, अपॉइंटमेंट नहीं, एक मतलब बैंक से रिलेटेड ही है। इंडियन बैंक ने क्या किया, एक अपना प्रोडक्ट लॉन्च किया, इसका नाम है इंड जीईसीएलएस कोविड नाइनटीन। है क्या ये? इंडियन बैंक ने एक इंड जीईसीएलएस कोविड नाइनटीन की शुरुआत की है। इसकी फुल फॉर्म बनेगी guaranteed emergency credit line scheme. अब ये स्पेशली ये भी किसके लिए बनी है, एमएसएमई के लिए। A special product for the MSME, जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस है, इनको फंड प्रोवाइड करने के लिए किस बैंक ने भी हाल ही में एक जीईसीएलएस कोविड नाइनटीन लॉन्च किया है, मतलब guarantee emergency credit line scheme launch करिए। मेरी बात को ध्यान से सुनना, guarantee emergency credit line scheme ये किस बैंक के द्वारा लॉन्च की गई, इंडियन बैंक के द्वारा लॉन्च की गई है। और एक बैंक से रिलेटेड ये रहा कि आरबीआई ने MD and CEO Lakshmi Vilas bank का किनको कंटिन्यू करने के लिए बोला, सुब्रमण्यन सुंदर को। I hope so guys clear होगा। ओके नेक्स्ट देखना दोस्त, static portion. OIC Organisation of Islamic Cooperation 1969 में बना, 57 कंट्रीज के मेंबर है। जेद्दा सऊदी अरब इसका हेडक्वार्टर है। सेक्रेटरी जनरल का नाम है यूसुफ अल ओथामीन, ठीक है, यूसुफ अल ओथामीन इसके secretary general, headquarter Jeddah Saudi Arab. 57 57 देश इसके सदस्य हैं और उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन, ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 1969 में इसकी स्थापना हुई थी।
पांच देश अपने कौन से हैं? नॉर्वे, जिनकी कैपिटल करेंसी पढ़ेंगे, Norway capital Oslo currency krone, Oman capital Muscat currency rial, Panama capital Panama City currency dollar, और Papua New Guinea capital Port Moresby currency kina, and Paraguay capital Asuncion and currency guarani. Guarani यहां पर मुद्रा चलती है भाई। ट्रिपल सी रूल से पढ़ेंगे, तीनों को एक ही लाइन में पढ़ना मेरे भाई, तीनों को एक ही फ्लो में पढ़ना। अपना स्टेट है गुजरात, आज लास्ट डे, कल आपको अगला स्टेट देखने को मिलेगा। फर्स्ट में 1960 को गुजरात का फॉर्मेशन हुआ था, कैपिटल गांधीनगर, मुख्यमंत्री विजय रूपानी है, गवर्नर आचार्य देवव्रत है मेरे भाई। डिस्ट्रिक्ट 33 है, लोकसभा सीट 26, राज्यसभा सीट 11 है। लार्जेस्ट सिटी अहमदाबाद रही जो कि साबरमती नदी के किनारे। तो मेरे भाई लेजिस्लेचर, लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा की सीट 182 है। ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ की गुजराती है, याद रखना मेरे भाई। खापड़ा फापड़ा गुजराती मेरे भाई यहाँ की लैंग्वेज है। फाफड़ा जलेबी शायद मेरे को लगता है वहां बहुत फेमस है। बॉर्डर स्टेट ये हम लोग मैप से कल देख चुके थे, हम लोग इस पर फोकस करते हैं। Somnath temple, Kakrapar atomic power station, Sardar Vallabh Bhai Patel airport यहीं पर है। इसके अलावा Gir forest, black buck, marine और वंसदा ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज रही। I hope guys ये सारी चीजें आपके बेहतर तरीके से क्लियर होंगी। ये रहा आज का सेशन आपका। कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। एक लास्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, हम लोग अभी 12 बजे मुलाकात करेंगे इस सेशन में। Important days of May month रहेंगे, इसमें आपको जुड़ना है। प्लस ऐसे बच्चे जो वॉरियर 2.0 लेना चाहते हैं, मैं फिर बोलूंगा आज जाइएगा, ऑफर अभी भी चल रहा है 600 रुपए का, 600 रुपए वाला ऑफर आज लास्ट है मेरे भाई, फायदा उठा लीजिए। दोनों ही बैचेस के बारे में बता दे रहा हूं, जितने बच्चे नए आए उनके लिए भी। अगर आपको जीए अपना स्ट्रॉन्ग करना है और टारगेट करना है कि 90% से ज्यादा स्कोर करें, तो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, करंट अफेयर और एक banking. Current affair last 6 month का अगर पूरा कंपाइलेशन आपको पढ़ना है तो उसके लिए मैं एक बैच लेकर आया हूं टारगेट जीए के नाम से। टारगेट जीए, उसमें लिखा है एसबीआई मेंस और आरबीआई मेंस। ये बैच आपका फिफ्थ ऑफ जून से स्टार्ट हो रहा है। वीक में इसकी 6 क्लासेस रहा करेंगी, मतलब 12 घंटे का एक वीक रहेगा। और हमारा टारगेट है कि इसे आपको हार्डली हार्डली 3 हफ्तों में पूरा कोर्स कंप्लीट हमें करना लास्ट 6 मंथ का। तो ये आपका जनवरी से स्टार्ट होगा टिल जून और टिल जुलाई, जब तक एग्जाम होगा तब तक कवर किया जाएगा। बैंकिंग के लिए ये तो टारगेट जीए रहा, इसके भी प्राइस 600 रुपए हैं और जो बैंकिंग का बैच है अभी इसके प्राइस भी 600 रुपए, तो दोनों में जाकर आप कोई भी ले सकते हो। बैंकिंग वाला वॉरियर का है, बशर्ते कोड यूज करना पड़ेगा वाई वन सिक्स एट, ठीक है, Y one six eight. I hope so guys सारी चीजें आप लोगों को क्लियर रही होंगी। सेशन पसंद है तो प्लीज शेयर करिएगा, मैक्सिमम जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं ना अपने हैंड से शेयर करिएगा। Good bye, take care, all the best. अपना ख्याल रखिएगा मेरे भाई, मेरे छोटे मोटे प्यारे मोटू पतलू, ठीक है, सभी लोग बहन भाइयों को मेरा एक वो कहूंगा मैं कि ये कोविड नाइनटीन में मेरे भाई लॉकडाउन खुल चुका है और बड़ा खतरनाक लॉकडाउन है ये। ऐसे में ध्यान रखना आप लोगों को अपना भी और अपना भी और मेरा भी ध्यान रखना है, ठीक है। मेरा कैसे, तुम लोग स्वस्थ रहोगे तो फिर लाइव सेशन में जुड़ तभी पाओगे।
प्लीज गाइज अपना ध्यान रखिए, टाइम से यहाँ पर सेशन में जुड़िए, सुबह सात बजे जुड़ने की कोशिश करिए और अगर लाइव जुड़ सकते हो तो लाइव जुड़ने की कोशिश करिए। लाइव से बेहतर कुछ नहीं रहेगा क्योंकि आपको पूरा दिन मिलता है। आप लोग दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे रिकॉर्डेड देखते हैं तो उसके बाद आप सुबह का वक्त तो ज़ाया कर चुके होते हैं। तो कोशिश करिए सुबह सात बजे टाइम से उठें, टाइम से उठने के बाद और पहले कोशिश करिए जल्दी उठ जाएं, अपना रिवीजन कर लें, current affairs कवर करें, उसके बाद अपनी पूरी जो कह सकते हैं कि एक आपका टाइम टेबल है उसे फॉलो करें। देखिएगा आपको चौबीस घंटे बहुत, ट्वेंटी फोर आवर्स ना बहुत ज़्यादा लगने पड़ेंगे क्योंकि आप लगने लगेंगे जब आप टाइम से उठना स्टार्ट करेंगे। मुझे पता है मेरे कल बहुत सारे भाई बंधु मेरे साथ कल लाइव जुड़ना कोशिश करेंगे। छोटा सा टास्क करके देखिएगा, अगर होता है तो बहुत मजा आएगा, नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं। Good bye, take care, all the best, hasta la vista. अपना ख्याल रखिएगा मेरे भाई, परिवार का भी ख्याल रखना।